अब फ्रेंड्स हम लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स के बाद पढ़ते हैं हम transpose matrix. Transpose matrix क्या होता है? If we change row and corresponding column in a given matrix, then the new matrix obtained is called transpose of the matrix A and denoted by AT। जैसे कि सपोज हमारे पास कोई एक मैट्रिक्स है, उसकी फर्स्ट रो को हम फर्स्ट कॉलम बना दें, सेकंड रो को सेकंड कॉलम बना दें, थर्ड रो को थर्ड कॉलम बना दें, तो उस कंडीशन में जो हमारे पास इस तरह से जो ट्रांसपोज चेंज करने के बाद जो मैट्रिक्स बनेगा वो मैट्रिक्स tranpose matrix होगा। या हम इसको इस तरह से पढ़ सकते हैं, अगर हम फर्स्ट कॉलम को, कोई मैट्रिक्स है ए, उसके फर्स्ट कॉलम को फर्स्ट रो बना दें, सेकंड कॉलम को सेकंड रो बना दें, थर्ड कॉलम को थर्ड रो बना दें, तो उस कंडीशन में हमारे पास जो मैट्रिक्स प्राप्त होगा, नया मैट्रिक्स जो बनेगा वो मैट्रिक्स जो होगा वो tranpose matrix होगा। जैसे कि इस मैट्रिक्स हमारे पास ये एग्जाम्पल दिया हुआ है, ये हमारे पास ए एक मैट्रिक्स है। अब फ्रेंड्स हमारे पास इसमें ये एक फर्स्ट रो है, ये हमारे पास फर्स्ट रो है, इस रो को हमने कॉलम बना दिया, यानी 1 4 9 को एज अ कॉलम की फॉर्म में लिख दिया। इस तरह 2 3 9 सेकंड रो को 2 3 7, सॉरी 2 3 7 को यहाँ 2 3 7 सेकंड कॉलम बना दिया। इस तरह से 3 2 9 को 3 2 9 कॉलम बना दिया। तो ये मैट्रिक्स जो होगा ये tranpose matrix है। अगर जैसे हमने सेकंड टर्म पढ़ी थी कि अगर हम कॉलम को मैट्रिक्स में चेंज कर दें, फर्स्ट कॉलम को फर्स्ट रो में चेंज कर दें, सेकंड कॉलम को सेकंड में, फिर भी हमारे पास वही सेम आएगा। जैसे इसमें देखें हम 1 2 3, ये हमारे पास रो थी, इस रो को हमने कॉलम बना दिया तो 1 2 3। इसी तरह 4 3 2 को सेकंड रो बना दिया तो 4 3 2 सेकंड रो। इस तरह से थर्ड कॉलम जो है 3 7 9, इसको सॉरी 9 7 9, इसको 9 7 9 थर्ड रो बना दिया। तो इस तरह से ये जो होगा हमारे पास tranpose matrix होगा, यानी हम अगर रो को कॉलम चेंज करें तो ऑटोमेटिकली जो कॉलम जो होंगे वो रो में चेंज हो जाएंगे। तो इस तरह से हम ट्रांसपोज किसी भी मैट्रिक्स के ट्रांसपोज को हम इजीली समझ सकते हैं।